अब हम कन्वर्जन ऑफ सम और difference into product, conversion of sum और difference इनटू प्रोडक्ट के फार्मूले देखेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक में, ठीक है। तो पहला फार्मूला है हमारा sine C plus sine D, ठीक है। तो दो ट्रिग-, अ, दो अलग-अलग टर्म है, sine C plus sine D, दोनों एंगल अलग-अलग है और उन दोनों का सम किया जा रहा है और साइन है, ओके। अब इनको हम कन्वर्ट करेंगे प्रोडक्ट में, ठीक है, इनको हम कन्वर्ट करेंगे प्रोडक्ट में। उसी तरह, उम, sine C minus sine D, अब ये difference है, दो trigonometric रेशो है, अलग-अलग टर्म है, ratio, अ, trigonometric ratio है, साइन साइन है और एंगल अलग-अलग है, ओके। तो अब ये difference है, इसको हम कन्वर्ट करेंगे प्रोडक्ट में, ठीक है। उसी तरह cos C plus cos D और cos C minus cos D, इस तरह, ठीक है। तो यहाँ पर हमने चार अलग-अलग फार्मूले लिखे एक साथ, मैं इसलिए लिख रहा हूँ ताकि हमको याद रखने में आसानी हो, ओके। तो sine C plus sine D, sine C minus sine D, addition subtraction, addition subtraction, ठीक है। फार्मूलों को हमको अच्छे से समझना है। यहाँ पर सी है तो यहाँ डी है, मतलब दोनों एंगल अलग-अलग है, trigonometric रेशो सेम है, ओके। चलो अब उसके बाद हमने एक चीज़ याद रखी थी, मैंने आपको एक सेंटेंस याद करने को बोला था कि जब साइन हो तो साइन और कॉस का कॉम्बिनेशन लेते हैं, बराबर। जब साइन हो तो साइन और कॉस का कॉम्बिनेशन लेते हैं, और जब कॉस हो तो साइन साइन और कॉस कॉस का कॉम्बिनेशन लेते हैं, बराबर। तो इस तरह हमने इसको, ये स्टेटमेंट मैंने आपको कोट करने को कहा था, ठीक है। तो अब यहाँ पर साइन साइन है, जब साइन साइन हो, साइन हो तो साइन और कॉस का कॉम्बिनेशन होता है, तो हम यहाँ लिखेंगे साइन और कॉस, ठीक है। जब साइन साइन हो तो साइन और कॉस का कॉम्बिनेशन होता है, जब साइन साइन हो तो साइन और कॉस का कॉम्बिनेशन होता है, इस तरह, ठीक है। तो अब sine C plus sine D है, ओके, प्लस है और यहाँ पर साइन है, तो हम यहाँ पर साइन के साथ में क्या करेंगे, C plus D upon two, इस तरह लिखेंगे। क्यों? क्योंकि ये साइन है और उसमें प्लस है, यहाँ साइन है और उसके साथ प्लस है। अब यहाँ पर साइन है और उसके साथ माइनस है, तो इसलिए यहाँ पर साइन के साथ में c minus D upon two करेंगे, इस तरह, ठीक है। तो देखो हमने क्या किया, sine C plus sine D था, तो पहला पॉइंट ये याद रखा कि साइन और कॉस का कॉम्बिनेशन, साइन और कॉस का कॉम्बिनेशन, अगर प्लस है तो साइन के साथ प्लस, और वो क्या, C plus D upon two, और फिर माइनस किसके साथ आएगा, कॉस के साथ में, तो C minus D upon two. यहाँ पर प्लस आ गया, ओ सॉरी यहाँ पर माइनस आ गया, तो यहाँ पर C plus D upon two आ जाएगा। ओके, तो इस तरह जो है हमने ये स्टेप याद रखे, किस तरह हमने मैंने कंस्ट्रक्ट किया, आपको इसको देखना है, समझना है। ओके, तो इस तरह हमारे पास ये फार्मूले दो बन गए। ठीक है, एक और एडिशनल चीज़ है, यहाँ पर हमको ट्वाइस करना है, दोनों में जो है हमको ट्वाइस करना है। ओके, एक बार फिर से रिपीट करता हूँ मैं, स्टेप हमने किस तरह फॉलो किए कि साइन साइन है तो साइन और कॉस का कॉम्बिनेशन, तो sine cos sine cos. Okay, sine sine के साथ प्लस है तो यहाँ पर जो साइन टर्म है उसके साथ प्लस आएगा, तो C plus D upon two. और अगर साइन के साथ माइनस, साइन यहाँ पर माइनस है तो साइन के साथ में माइनस आएगा, तो C minus D upon two. फिर साइन सी प्लस डी यहाँ आ गया तो माइनस कॉस के साथ आएगा, और यहाँ पर अगर C minus D minus sine के साथ आ गया तो कॉस के साथ प्लस आएगा। ओके, उसके बाद दूसरी टर्म इधर आते हैं कि कॉस कॉस रहा या फिर कॉस होता है जब, तो कॉस कॉस का कॉम्बिनेशन और साइन साइन का कॉम्बिनेशन होता है। ओके, तो साइन साइन का कॉम्बिनेशन लेना है या फिर कॉस कॉस का कॉम्बिनेशन लेना है। ओके, तो यहाँ पर प्लस है तो हमको कॉस कॉस का कॉम्बिनेशन लेना है, जबकि यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर साइन और साइन का कॉम्बिनेशन लेना है। ओके, समझे आप लोग कि जब कॉस हो तो कॉस कॉस का कॉम्बिनेशन या साइन साइन का कॉम्बिनेशन है, अगर प्लस हो तो कॉस कॉस और माइनस हो तो साइन साइन। ठीक है, अब फिर से हमको यहाँ पर c plus D upon two करना है, c minus D upon two करना है, तो ये दोनों तो कॉस है, तो किसके भी साथ c plus D upon two करो या किसके भी साथ c minus D upon two करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो c plus D upon two, c minus D upon two, इस तरह। फिर यहाँ पर भी साइन साइन सेम है, किसी के भी साथ प्लस करो माइनस करो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ठीक है, तो इस तरह जो है तो ये फार्मूले रहेंगे। फिर जो टू की बात थी तो वो टू भी आएगा यहाँ पर। ओके, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा और एक्सेप्शनल है कि जब कॉस कॉस हो और माइनस हो तो यहाँ पर माइनस आता है, क्योंकि जब हम अगर हम उस पर भी गौर करें कॉस ए प्लस बी के फार्मूले पे, आ, तो क्या होता है cos square theta minus sine square theta. Okay, तो जब साइन आ रहा है तो उसके सामने माइनस आता है, है ना, sine square theta cos square theta minus sine square theta, तो माइनस साइन स्क्वायर थीटा, तो यहाँ पर माइनस साइन, ऐसा हम कुछ याद रख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह हमने ये फार्मूले कंस्ट्रक्ट किए। ये है कन्वर्जन ऑफ सम और डिफरेंस इनटू प्रोडक्ट। जब कभी भी दो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो है, सेम हो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो, एंगल अलग अलग हो, उनका सम हो या डिफरेंस हो, तो उनको हम प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं इस तरह। ओके, तो इस तरह आपको ये फार्मूले राइट अप करना है और इसको समझकर याद रखना है।
हमने डबल एंगल फार्मूले देखे, ओके, एक बार मैं उसको रिवाइज करता हूँ। Sine two theta is equal to two sine theta into cos theta, ये होता है। ओके, इसमें अगर हम गौर करें इसको तो हमको क्या समझ में आता है यहाँ पर कि साइन टू थीटा है, साइन टू थीटा को टू बाहर लिखा जा रहा है और एक बार साइन है एक बार कॉस है, मतलब ये एंगल का यहाँ पर हाफ है, ये एंगल का यहाँ पर हाफ है, है ना, ये डबल है तो ये उसका हाफ है और टू यहाँ पर है। ओके, उसी तरह cos two theta is equal to cos two theta is equal to cos square theta minus sine square theta, इस तरह होता है। और tan two theta equal to two tan theta upon one minus tan square theta, ये हमने फार्मूले देखे, इसे हम डबल एंगल फार्मूले बोलते हैं। ओके, इसे हम डबल एंगल फार्मूले, इसे हम डबल एंगल फार्मूले बोलते हैं, राइट। अब इसी डबल एंगल फार्मूले को हम हाफ एंगल फार्मूला करते हैं। Half angle formula, half angle formula कैसा, ठीक है, जैसा यहाँ पर डबल है साइन टू थीटा, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ साइन थीटा, ठीक है, अब यहाँ पर ये डबल था, इसका हाफ यहाँ हुआ और इस तरह हुआ। अब मैंने इसको ऑलरेडी यहाँ पर हाफ कर दिया, अब यहाँ पर जो आने वाली है टर्म इक्वल टू आगे वो इसका भी हाफ आएंगी, मतलब किस तरह two sine theta by two into cos theta by two. ठीक है, देखो यहाँ पर, यहाँ पर साइन टू थीटा था, टू बाहर आया, साइन और कॉस आया और उन दोनों का हाफ हो गया इसके कंपेयर में। उसी तरह यहाँ पर भी मैंने क्या किया कि टू को बाहर लिखा, ओके, और थीटा का हाफ जो है एक बार साइन के साथ दिया, एक बार कॉस के साथ दिया, तो इस तरह हमारा साइन थीटा के लिए हाफ एंगल फार्मूला बन गया। उसी तरह कॉस के लिए भी बनेगा, cos theta is equal to cos square theta by two minus sine square theta by two, इस तरह। ओके, उसके बाद फिर टेन का भी फार्मूला बनेगा, two tan theta by two upon one minus tan square theta by two. Okay, तो डबल एंगल फार्मूले की मदद से हम इस तरह हाफ एंगल फार्मूला भी कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। ओके, डबल एंगल फार्मूले में कुछ और इम्पोर्टेंट फार्मूले भी हैं, जिसमें sine two theta is equal to, ये थोड़े से एडिशनल है, sine two theta is equal to two tan theta upon one plus tan square theta, जबकि टेन में जो है टेन टू थीटा का फार्मूला जो है two tan theta upon one minus होता है, ये माइनस है। ओके, तो one minus tan square theta होता है, जबकि अगर आप यहाँ पर प्लस कर दे तो ये साइन टू थीटा का फार्मूला बन जाता है। ओके, इसका प्रूफ भी है, लेकिन अभी हमको वो प्रूफ वगैरह नहीं देखना है, लेकिन ये आपको फार्मूला याद रखना है। तो साइन टू थीटा के दो फार्मूले हो गए हमारे पास, एक ये वाला और एक हमारा बेसिक, तो वो भी लिख देता हूँ मैं यहाँ पर, sine two theta into cos theta. इस तरह दो फार्मूले रहेंगे साइन टू थीटा। ओके, उसी तरह कॉस के लिए, कॉस टू थीटा इसका हमारा पहला basic formula cos square theta minus sine square theta ये वाला। ओके इसका दूसरा एक और फार्मूला है one minus two sine square theta okay और एक और फार्मूला है two cos square theta minus one ठीक है तो इस तरह डबल एंगल फार्मूले में ये दो फार्मूले भी ऐड हो जाएँगे। ये दो फार्मूले और ये इसके लिए ये एक फार्मूला साइन वाले के लिए। ओके ये सारे फार्मूले आपको अच्छे से पढ़ना है, इसको समझना है और लिखना भी है अपने बुक में। ओके तो डबल एंगल फार्मूले और हाफ़ एंगल फार्मूले। ठीक है, उसी तरह हम इसको भी हाफ़ एंगल फार्मूले बना सकते हैं इसके। Okay sine theta equal to two tan theta by two upon one plus tan square theta by two. इसके लिए हमने हाफ़ एंगल फार्मूला बना दिया। उसी तरह इन दोनों के लिए भी हाफ़ एंगल फार्मूले बन सकते हैं। ओके तो cos theta equal to one minus two sine square theta by two और two cos square theta by two minus one, इस तरह। ठीक है तो ये डबल एंगल और हाफ़ एंगल फार्मूले और कुछ एडिशनल फार्मूले।